Daniel, आपने बताया कि Mr India की शुरुआत वहाँ से हुई थी जहाँ पे आपने rampant horse trading देखी हिल काउंसिल में, इज़ दैट राइट? <clears throat> ये uh, कोई पूछ सकता है कि फ़िलहाल आप जिस पार्टी में हैं Congress, सबसे ज़्यादा शिकार होती है वो horse trading की। uh, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? ऐसा क्यों होता है कि Congress के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स horse trading के uh, शिकार होते हैं या उनका हृदय परिवर्तन कोट एंड कोट हो जाता है?
आ, जब मैं satire videos बनाता था तब Congress की सरकार थी। So I actually started by complaining against the Congress government. So बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि आपने Congress क्यों ज्वाइन किया, you know. तो उसमें मेरा एक, अ, अभी मैं आपका सवाल में आता हूँ, अभी भी जो बीजेपी का सरकार है हम लोग का काउंसिल में, उसमें बहुत सारे लोग तो एक्चुअली Congress के ही हैं जो इलेक्टेड थे Congress से, बाद में वो लोग बीजेपी चले गए। तो इसलिए मैं मानता हूँ, मैं हमेशा बोलता हूँ कि देखो Congress पार्टी का सब मेंबर्स अच्छा है वो नहीं बोलता है, और पार्टी का, आप पार्टी का बात करते हैं तो पार्टी का आइडियोलॉजी एक बात होता है, लेकिन पार्टी का आइडियोलॉजी भी एक कांस्टेंट चीज़ नहीं होता, मेरा मानना है। अभी का समय अलग है, पार्टी का आइडियोलॉजी भी समय के मुताबिक कुछ कुछ तो मेन आइडियोलॉजीज तो रहना चाहिए जो चाहिए, लेकिन लोगों तो चे-, लोग तो चेंज होते रहते हैं। सो मेरा, मेरा भी, हम लोग अभी एक नया टीम बना रहे हैं dima hasao में, स्पेसिफिकली मैं dima hasao के बारे में बोल रहा हूँ, और मैं ये आसाम में भी देखने को मिल, मिल रहा है। आ, एक नया Congress बनाने का एक टाइम आया है। मैं खुद कैंपेन में भी बोलता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आ रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि Congress के लोग सबसे अच्छे हैं, you know, BJP के लोग और बीजेपी पार्टी खराब है। We are in the constant, uh, process of changing the political system, और ये एक सरकार चेंज होने से नहीं होता है, हमारी within, within the party we have to keep on changing, और वो प्रोसेस हम लोग कर रहे हैं। तो अभी हम Congress पार्टी में भी बहुत सारे लोग हैं, हम लोग उसको रिफाइन कर रहे हैं, नए लोग ला रहे हैं। इसलिए मैं भी, मैं भी एनकरेज करता हूँ कि मुझ जैसे, आ, युवा नेता को भी मौका दिया है Congress पार्टी ने, और आने वाला दिन में भी more people are welcome, you know, from all different fields. और, आ, आसाम में भी स्टेट लेवल में भी मुझे ये देखने को मिल रहा है, you know, lot of young people are coming in. So शायद आने वाला दिन में और भी चेंजेस आएगा और ओपनली हम लोग बोल सकेगा कि Congress में क्या सही है क्या गलत है, वो फ्रीडम रहना चाहिए। I think उसके लिए फर्स्ट हम लोग उसके लिए स्ट्राइव कर रहे हैं।
क्या आप थोड़ा सा और एलैबोरेट करना चाहेंगे, सिंस अब ये बात निकल ही गई है, Congress में reform की खूब बात हो रही है और आप कह रहे हैं कि नए लोगों को मौका मिलना चाहिए। यही सवाल Congress में dissent को भी लेके पूछा जा रहा है कि अभी जो पिछले दिनों गुलाम नबी आज़ाद और जो g 27 की चिट्ठी थी उसको किस तरह से पार्टी ने डील किया या साइलेंस किया, जो भी आलोचक अपनी अपनी टिप्पणियां करते हैं, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं एज अ Congress लीडर?
हम्म।
Um, see as a Congress leader within the party भी एक dissent का माहौल अलाउ होना चाहिए। सी इंडिया में इन द रिसेंट ईयर्स वही तो एक बड़ा चर्चा हो रहा है ना कि इंडिया ऐसे डेमोक्रेटिक कंट्री क्या उसका डेमोक्रेसी और कम हो रहा है, क्योंकि जो भी dissent करते हैं सरकार उसको एंटी नेशनल बोल देते हैं। मतलब तुम कुछ भी क्रिटिसाइज मत करो, मतलब if you criticise the ruling government you are criticising India. तो ऐसा हम लोग का Congress में भी नहीं होना चाहिए कि if you criticise you know कोई एक लीडर का नहीं तो पार्टी मेंबर का वर्किंग स्टाइल, तो it does not mean you are criticising the party, ये नहीं होना चाहिए। सो dissent ज़रूर होना चाहिए। तो अभी रिसेंटली जो g 27 का जो सब चीज़ हो रहा है, मैं यही आ, मतलब दुआ करूँगा कि मतलब dissent होना चाहिए और जो डिसेंटर्स है अगर उन लोग का कंसर्न्स जेन्युइन है, ऐसा एक्शन नहीं लेना चाहिए कि मतलब you know बाकी लोग को एग्जाम्पल नहीं चाहिए कि dissent मत करो, dissent करा बोल के ऐसा एक्शन लिया। लेकिन मेरे ख्याल से जितना तक मुझे पता है कि dissent करने का मौका दिया जाता है, इसलिए dissent करके भी पार्टी में लोग हैं और चल रहा है अभी भी आराम से। इतना सारा स्टेट में चुनाव चल रहा है और Congress खराब पोजीशन में होकर अभी बहुत अच्छा हो गया। हम लोग को डिस्ट्रिक्ट में भी दो लास्ट दो चुनाव में Congress का हालत ठीक नहीं था, लेकिन आज के दिन में फाइनेंशियल स्ट्रेंथ नहीं होके, मैन पावर कम होके, आप भी हम लोग को जीतने का पोजीशन में आ गया हम लोग।
Fair enough. Daniel, politics is a full time job और आपको खूब टाइम देना पड़ता होगा। अगला गाना कब आ रहा है?
ये लोग आ, ये सवाल बहुत लोग मुझे पूछ रहे हैं। तो अगला गाना ये चुनाव का आज कितना दिन हो गया? आज 26 हो गया, पाँच दिन बाकी है, उसके अंदर एक सॉन्ग रिलीज करने का
वो चुनाव वाला तो नहीं होगा?
कुछ भी हो सकता है। नहीं, बट ऐसा मतलब वोट फॉर Congress ऐसा मतलब बोरिंग हो जाएगा ना। लेकिन मैंने सोचा नहीं है। Mr India सॉन्ग्स ऐसे ही होता है कि मतलब mister, by the way just मैं बोल देता हूँ, Mr India सॉन्ग्स वेयर जो स्टाइल है लिखने का वो ऐसा ही होता है कि I sit with a guitar, on the spot lyrics सोचना पड़ता है। मैक्सिमम मैं देता हूँ थर्टी मिनट्स। उसका भी एक कारण है क्योंकि उसके पहले भी मैं टेन ईयर्स तो you know मेरा बैंड था, सॉन्ग राइटिंग प्रोसेस एक होता है, बट वो ओवर थिंकिंग जो होता है ना, जिससे मतलब एक राइटर्स ब्लॉक आ जाता है, उससे निकलने के लिए भी ये प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, which worked very well. So अच्छा हो खराब हो आई डोंट केयर, मतलब लेकिन वो थर्टी मिनट्स के अंदर में सॉन्ग और लिरिक्स रेडी हो जाना है, ख़त्म, और और उसके बाद सोचना नहीं है।
डैनियल, अगर असम में Congress की सरकार बन जाती है और Congress के मुख्यमंत्री होते हैं और उनकी ऐसी कोई नीति होती है जिससे आपत्ति होती है, तो क्या Mr India क्रिटिसाइज करेंगे उसको?
यस यस ज़रूर। In fact within the district also बहुत सारा चीज़ है जो मैं, मैं क्रिटिसाइज़ करता हूँ। Uh, एंड मैं बोलता हूँ कि ठीक है, यू नो आइडल वर्शिप, हम लोग भक्ति जो पिछले कितने साल में हम लोग ने क्रिटिसाइज़ किया है बीजेपी के जो सरकार में देखने को मिला है, जो मैं एग्री करता हूँ। तो Congress में भी सबसे बड़ा बात है कि भक्ति नहीं होनी चाहिए। हाँ, मतलब Rahul Gandhi के भक्त हम लोग हमें बनना नहीं चाहिए। और अगर आसाम में Congress पावर में आती है तो कोई भी लीडर हो, अभी तक तो कोई चीफ मिनिस्टर प्रोजेक्ट नहीं किया है, लेकिन मैं आई होप कि किसी की किसी की भक्ति हम नहीं करें। तो I think it starts with that, उससे स्टार्ट होने से बाकी चीज़ तो थोड़ा ठीक होगा। भक्ति में जाएगा तो और you know हम लोग क्वेश्चन ही नहीं, नहीं कर सकेंगे ना। तो आपने जब बोला ऑफकोर्स dissent होगा, लेकिन भक्ति सिस्टम नहीं होने से तो at least we can raise questions.
चलिए, बहुत अच्छा लगा डैनियल आपसे बात करके। आप अपने इलेक्शन कैंपेन में, कैंपेनिंग के बीच में से आपने वक्त निकाल के The Lallantop को टाइम मिला, टाइम दिया। Thank you, thank you very much.
Thank you, thank you so much.